PS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit D P S Ajmer dot in.
नमस्कार, मैं भावना, आप देख रहे हैं MTTV India. राजस्थान की ashok gehlot सरकार तमिलनाडु की अम्मा रसोई योजना के तर्ज पर अब राजस्थान में इंदिरा रसोई योजना लेकर आई है। कोरोना के खिलाफ लड़ाई में जन जागरण अभियान की शुरुआत करते हुए राजस्थान में अब कोई भी भूखा नहीं सोएगा, इसके लिए गहलोत सरकार ने इंदिरा रसोई योजना में स्थानीय स्वयं सहायता समूह की भागीदारी से हर गरीब को खाना खिलाए जाने की योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत अजमेर नगर निगम क्षेत्र में 9 स्थानों पर इंदिरा रसोई का संचालन किया जाएगा, जहां 8 रुपए में भोजन दिया जाएगा। इसके लिए अजमेर नगर निगम क्षेत्र में पड़ाव, गांधी भवन रेलवे स्टेशन के पास, Delhi gate, roadways bus stand, JLN hospital, Kotra, जनाना अस्पताल, शास्त्री नगर चुंगी चौकी और हरिबाऊ उपाध्याय नगर के स्थान चिन्हित किए गए हैं, जहां यह रसोई संचालित की जाएगी। वहीं अजमेर नगर निगम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी खुशहाल यादव के अनुसार मुख्यमंत्री ashok gehlot की मंशा के अनुरूप सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। इस योजना से अजमेर जिले में लगभग 6000 लोगों को प्रतिदिन 2 समय का भोजन रियायती दर पर उपलब्ध होगा। इसके लिए लाभार्थी को एक समय के भोजन के मात्र 8 रुपए का भुगतान करना होगा, जबकि अनुदान के रूप में 12 रुपए का भुगतान राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। इसी के साथ किशनगढ़ और ब्यावर में तीन-तीन स्थानों पर यह रसोई संचालित की जाएगी और पुष्कर, नसीराबाद, सरवाड़, केकड़ी, विजयनगर में एक-एक स्थान पर इंदिरा रसोई योजना के संचालन की योजना बनाई गई है। आपको बता दें कि सरकार ने 100 करोड़ रुपए की लागत से इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है। वहीं इस पर बीजेपी ने गहलोत सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि मुख्यमंत्री ashok gehlot जब से आए हैं, गांधी परिवार के नाम पर ही योजनाओं को लॉन्च करते जा रहे हैं। राजस्थान में इससे पहले वसुंधरा राज्य की अन्नपूर्णा रसोई योजना चल रही थी, जिसमें 5 रुपए में भरपेट नाश्ता और 8 रुपए में भरपेट भोजन कराया जाता था। भाजपा की यह सर्वाधिक लोकप्रिय योजना थी, जिसकी वजह से राजस्थान की कांग्रेस सरकार की आंख में अन्नपूर्णा रसोई योजना हमेशा चुभती रही है। राज्य सरकार की मंशा के अनुरूप इंदिरा रसोई घर को ऑनलाइन मॉनिटरिंग से जोड़ा गया है। यहाँ हर लाभार्थी की रियल टाइम फोटो के माध्यम से काउंटर पर निर्धारित राशि के भुगतान के बाद भोजन के कूपन उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए इंदिरा रसोई घर को सीधे, अ, सीधे स्टेट डाटा सेंटर से जोड़ा गया है। साथ ही भोजन की गुणवत्ता की जांच समय-समय पर फूड सेफ्टी ऑफिसर द्वारा किए जाने की व्यवस्था भी की गई है, ताकि लाभार्थी को ताज़ा भोजन उपलब्ध कराया जा सके।